आप सबी मुझे सुन रहे हम भी कलाम चैनल पर मैं प्रिजेंट ली डेली गविंट स्कूल में ही आ गई मैं काम किया किवी स्कूल में ही ऑन्रा इला So Friends आज हम बात करेंगे किक बायोड़ की स्कूल में गईשהl के सभी क्रशतना के बाइया गश्ता है किया है गश्तारण के कहा से canopy घर से लेकजाना है के लेक्या से दिए आपाथ करेंगे पहला सवाल की बायर डेटा कहां से मिलेगा बायर डेटा देखी या तो आपको एमेल पर ही आजाएगा जो आपके रिजिस्टर एमेल आईडी हो ही केविस की पास या तो आपको उस एमेल आईडी पर ही आजाएगा वरना आपको एक notification आ जाएगी कि आप KVS की website से download कर लेजे KVS की website पर easily available है आप अभी भी जाकर check कर सकते हैं So वहां से आप अपना buyer data download कर लेगे मतलब buyer data का जो form है वो download कर लेगे Second point buyer data की कितनी copies लेकर जागी है आपको buyer data की five copies prepare करनी है अगला point की क्या buyer data की एक copy हम fill करके बाकी की copies print out निकाल ले या फिर photo copies कर ले तो फिर नहीं आप सभी copies अपने हाथ से fill करेंगे neat and clean handwriting में वो आप खुद की handwriting में fill करेंगे next thing की आप सभी copies को बहुत अच्छे से fill करें और सभी same होनी चाहिए देखी किसी ने पूछा था कि मैं पांच copies क्यों क्योंकि देखी generally जो वहाँ पर जो पैनल होगा उसमें पांच लोग होते हैं तो फिर ताकि सभी की पास वो एक एक copy हो और वो उसमें से questions put up कर सकें अगली बात बायर डेटा में क्या क्या चीजे लिखनी है क्या क्या नहीं लिखनी है और उसमें जो correspondence address है वो क्या लिखी तो देखें एड्रेस दो टाइप की होते हैं पर्मानेट address होता है एक correspondence address होता है सो correspondence address में आप वो लिखेंगे जहां पर आपकी जो letters है जो आपका जो joining letter होगा को letter होगा वो आपको मिलेगा सो आप वो वाला address वहाँ पर डाल सकते हैं अब देखिए अगली बात इसमें एक column आपको दिखेंगा कि subjects offered उसमें एक column होगा कि मानली जी आप graduation का लिखने कि graduation में आपकी कौन से subjects थे ताक वहाँ पर जरूरी नहीं है कि तीनों यर्थ की सारे subjects फिल कर रहे हैं जो common subjects से वो लिख दीजिए वो इतना ज्यादा माइने नहीं रखा जाता है एक overview लिया जाते है कि हाँ ठीक है कौन-कौन से subjects थे next question है कि क्या ही venue पर फिल करने है,ríट करकर लेकी जाना है और फिल करने है यह venue यह जो आप उसमें कुछ भी लिख सकते हैं, आपने किसी में पार्टिसिपेट ही किया खिमाने किसी भी कॉम्पेटिशन में. तो यह सभी चीज़े आपको बायोडेटा फॉर्म में फिल करनी है तो आए देखते हैं बायोडेटा फॉर्म जो है वो कैसा दिखता है इसके जो 9 पॉइंट्स है वो क्या क्या है हम एक एक करके उनके उपर बात करते हैं तो चलिए स्टाइट करते हैं तो आप सभी देख सकते हैं कि सबसे उपर जो कॉलम दिया हुआ है हमें वो क्या है सबसे उपर सबसे निए करना है कि हमकिस डेजिगनेशन के लिए अप्लाई कर रहा है जैसे कि इनिश्य मैम का वायर डैटर है, देखें यहाँ पे नमेंशन है, इनिश्य मैम ने फिल किया था, उन्होंने पी आर्ट के लिए अप्लाई किया था, उन्होंने लिखा प्राइमरी टीचर पी रटी, उसके बाद आपका रोल नंबर आएगा, जो आपका जो KBS के एक्जाम के लिए जो रोल नमबर रहा होगा वो रोल नमबर आएगा उसके बाद देखी आपका जो थर्ड कोलम है that is category यानि कि आपने KBS के फॉर्म को अपलाई करते टाइम जो आपने category फिल की होगी वो आप यहाँ पर फिल करेंगे उसके बाद first point हमारा है name उसमें आप name लिखेंगे जो आपके 10th class की जो mark sheet में जो name होगा आप वो name यहाँ पर लिखेंगे उसके बाद address for correspondence जिसके बारे में हम बात कर चुके है address for correspondence में आप लिखेंगे कि जो आपका अभी address है जहाँ पर आप रह रहे हैं ताकि जो भी letter आए वो आपके पास ही आएगा third point है date of birth date of birth भी आपकी match करनी चाहिए आपकी 10th class की mark sheet के साथ क्योंकि वो generally इसी से verify करते हैं उसके बाद next column है fourth point है हमारा father's और husband's name यहाँ पर आप fill कर देंगे fifth point में आप mobile number fill करेंगे fifth point पर और आप वही mobile number डाले जो functional हो जो हमेशा use में रहे कभी switched off ना हो क्योंकि कई candidates के साथ होता है कि वो mobile ही खो जाता है या फिर वो जो number है वो exist ही नहीं करता है तो फिर उनको कहां से वो information मिलेगी कि उनका selection हुआ या नहीं हो तो यह थोड़ा issue create हो जाते है सो आप email ID भी बिल्कुल सही डाले आप देखे 7th point पर हमें एक पूरी table दी हुई है यहाँ पर एक पूरी की पूरी table है जिसमें हमें अपनी academic and professional qualifications लिखनी है academic यानि जो हमने studies की हुई है वो और professional qualifications यानि की जो हमारी job related qualifications है academic मान लीजी आपने graduation की हुई है master's किया हुआ है तो फिर वहां पर और यहां पर हमें ध्यान देने के beginning from plus 2 level यानि की 12th class से हमें start करना है फिल करना so देखें फर्स्ट ओ फॉर्स्ट ओ फिल किया हुआ है senior secondary का यहां पर आप year of passing लिखेंगे यह जो अपना certificate होगा नहीं या mark sheet होगी उसके नीचे mention होता है कि year of passing आप वहां से देखकी फिल करेंगे उसके बाद total marks and marks obtained year of percentage of marks उसके बाद subjects offered तो फिर देखें यहां पर आप बहुत सारे subjects को list out ना करें नॉर्मले लिख दीजे commerce stream with maths लिख सकते है अगर आपके पास maths थी उसके बाद duration of course so 12 months one year की होती है 12th हमारी and board यह university so जैसे कि Delhi में CBSE board से ही किया था so आप यहां पर अपना board लिख देंगे उसके बाद जैसे कि जो candidates जो JBT होती है या फिर DL Ed होती है उसके basis पर फिल कर रहे है वो यहां पर फिल कर दिया गया है उसके बाद seated फिल कर दिया है जिनके पास graduation और जो आप master's show कर रहे है वो भी नीचे नीचे फिल करते जाएंगे ठीक है उसके बाद हम next point देखते हैं कि उसके बाद next column में हमारे पास क्या होगा देखिए उसके बाद हमारे पास 8th point में क्या है 8th point पर है experience along with pay matrix या फिल level pay band with grade pay तो देखिए इसमें आप इन चीजों का ध्यान रखेंगे कि first point है post held name of the institution indicate whether the institution organization is central state government PSU यानी public sector undertaking autonomous bodies of central or state government क्या इन में से है yes or no ठीक है आपको just इतना mention करना है अगर नहीं है then no या फिर आप वहाँ पर एक line marker सकते है ने लिख सकते है उसके बाद आपको period लिखना है कि from to यानी कि आपने कब से कब तक job की है वहाँ पर उसके बाद है period of experience यानी कि total आपको कितना वहाँ पर experience हुआ two years five years six months कितना वो लिखेंगे और यहाँ पर आपका जो भी pay matrix level रहा वो फिल करेंगे उसकी बाद अब हम आजाते हैं eight point per that is a short note your suitability to the post यह आपको generally 50 words में ही फिल करना होते है सो यहाँ पर देखी जो निशा में हमने फिल किया था यह उन्होंने लिखा हुआ है मैं एक बड़ पड़ देती हूँ I am an industrious, dynamic and curious personality having aptitude and attitude for teaching I am looking for a platform which can help me to explore myself by providing me a challenging job and a supportive environment which Kinjaya Vidyalya Sangathan provides I take my duties as an opportunity to prove myself and want to use latest teaching methods and innovative practices to achieve my goal so देखी यहाँ पर आपने क्या दिखा दिया कि teaching मेरा passion है और मेरा goal है और KV Sangathan जो है वो मुझे अपने इस goal का अचीव करने में help करेगा so उसके बाद last है 9th point जिसमें आप any special achievement जो भी आपकी achievements रही होंगी वो fill कर देंगे जैसे आपकी कभी मतलब कोई position आई हो overall मतलब जो थोड़ी significant हो आप कोशिश करें कि मतलब बहुत चोटी-चोटी की मैं 9th class में या 6th class में कोई first position आयो उस तरह की नहीं लिखें आप कुछ कहीं participate क्या है किसी competition में वो सब लिख सकते हैं और जहां पर आपकी कोई rank आई या फिर नहीं भी आई से participation भी किया है तो भी लिख सकते हैं क्यूंकि participation भी एक बड़ी बात होती है लास्ली आप यहां पर date लिखेंगी जो आपके interview की date रही होगी और फिर आपके यहां पर नीचे signatures So I hope आप सभी कोई थोड़ा helpful रहने वाला है तो फिर आप प्लीज यह ध्यान से फिल करें और आपको इसे related कुछ questions है तो आप प्लीज कमें बॉक्स में लिखेंगी और आपको अगर यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज सब्सक्राइब दे चैनल लाइक शेर और सब्सक सब्सक्तर प्लीजिए